हेलो दोस्तो मैं हूँ रिशी के शुराब देख रहे हैं स्पोर्ट्स कॉप और आज इस फडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के मुकाबले की जो कि खेला जाएगा न्यूजिलेंड वर्सिस अफगानिस्तान के बीच में गयाना के प्रॉविदेंस स्टेडियम के अंदर आठ जून को सुभा के पांच बजे से और इस मुकाबले का लाइव टेलिकास्ट होने वाला है स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क और होट स्टार पर अगर मैं आपसे बात करता हूँ गयाना की पिछ रिपोर्ट के बारे में तो मेरे साब से काफी अच्छा मैदान है आठ बैटिंग को भी हापे हेल्प मिलेगी अभॉलिंग को भी हेल्प मिलेगी एक काफी बैलैंस टेकाक और देखने को मिलने वाला है dovrb टिम टॉस जीते ही ना इस मुकाबले में पहले गिंद्पा exactly जिनका यह पहला मुकाबलह इस साल की टॉन्थ का और जरूरूर से यह लोग जीतना चाहेंगे, केन विलियमसन कप्तान है इस टीम के और अविस सी बात है इन पिच्छों को देखते वे जो केन विलियमसन है, उनकी बल्ले बाजी काफी बड़ा रोल प्ले करने वाली इस मुकाबले में, अच्छी बात यह है कि डैवन कॉनवे फिट होके आचुके हैं इस टीम के अंदर आईपिल उनकी टेकनिक भी हाँ पर काम आएगी और फिन एलन के उपर जिम्मेदारी होगी तेज शुरुआ देने की बहुत ही कमाल की प्लेयर है वो ओपनर है टी-20 फॉमेट के देखते हैं इदर वो क्या करके बताएंगे तो केन, विलियमस और डैवन, कॉनवे और साथी में आपके फिन एलन आपके टॉप त्री होने वाले हैं मिडर ओडर के अंदर आपको डेरे मिलचल देखने को मिल जाएंगे मिचल की थोड़ी बहुत गिंदबाजी भी कर लेते हैं बैटिंग भी काफी अच्छी चन्ने के लिए कुछ काफी अच्छी पारी खेली थी मिचल ने और ग्लैन फिलिप्स को बली IPL के अंदर मौका ना मिलाओ पर न्यूज़लेंड गी टिंग बलैन फिलिप्स को पूरी अच्छी तरह यूज़ करती है वो बैटिंग भी करेंगे फिल्डिंग भी किशिब भी शांदार है उनकी और उनकी स्पिन बॉलिंग भी काफी शांदार होने वाली है तो मेरे सबसे बल्ले बाजी के अंदर कोई दिक्कत नहीं आने के आएगी न्यूज़लेंड को इस मुकाबले के अंदर अगर मैं आपसे बात करता हूँ ओल्राउंडर्स के बारे में तो दो काफी अच्छे स्पिन बॉलिंग ओल्राउंडर्स इस टीम के अंदर माइकल ब्रेस्विल की वापस हो रही है इंजरी से वापस आ रहे हैं वो और ब्रेस्विल की बैटिंग भी काफी शानदार है स्पिन बॉलिंग मिया कर लेते हैं आप उनपर नजरे बना के रखिएगए गा और मिचल सेंडर की जितनी तारीफ करो होती हिनी कामें लेफ्ट आम पेसरे बॉल को स्विंग कराएंगे, उनको देखने में काफी मज़ा आने वाला है, फिर मैट हेंडरी भी है, टिम साओधी भी है, लोकी फर्गूसन भी है, तो तेज गेंदबाजी में काफी सारे उप्शन है, और स्पिन बॉलिंग माग के बाई इस सोडी का उ लेगे इस मुकाबले में, न्यूजलेंड के लिए ओपन कर सकते हैं, डैवन कॉनवे और फिन एलन, नमबर तीन पे केन विलियमसन, नमबर चार पे डेरिल मिचल, नमबर पांच पे गलैन फिलिप्स, नमबर चैपे जीमी नीशम, नमबर साथ में माइकल ब्रेस्वेल, फि पर देखो यहां की जो पिचर्स हैं, वो अफगानिस्तां को बहुत जादा रास आने वाली है, नवीन उलक ने पिछले मुकाबले में काफी डीसेंट गिंदबाजी करी थी, फिर एक बार कंटीन्यू करना चाहेंगे वो इस मुकाबले में, उनके जो कटर्स है न, इस टीम भी काम आएगी, फजल हुक फरूकी ने पिछले मुकाबले के अंदर पांच विकेट्स निकाले थे, एक बहुत ही अच्छे लेफटाम पेसर है, इस मुकाबले के अंदर फिर एक बार वो टीम के बड़े विकेट टेकर होंगे, और राशित खान तो ऑविस सी बात है, एक कमाल करेंगे, और मुझीबुर रह्मान के बारे में लोग उतनी तारीफ नहीं करते हैं, पर मुझीबुर रह्मान भी एक बहुत ही कमाल के विकेट टेकर हैं, पावर प्ले के अंदर वो गिंदबाजी करेंगे, साथ ही में और राउंडर के अंदर आपके पास मौमन नभी का उप्शन है, मौमन नभी बैटिंग में अच्छी करते हैं, बॉलिंग भी काफी अच्छी करते हैं, तो तीन काफी शांदा स्पिनर हो चुके हैं अफगानिस्तान की टीम में, जो कि इस टीम के लिए बहुत ही शांदार बात है, अगर मैं बात करता हूँ बैटिंग के ब मारेंगे उनको अच्छा करना पड़ेगा फिर आके पास गुलबदी नईब है करीम जनत है नजीब उला जदरान है मौमन नभी है तो काफी डीसेंट प्लेयर से अफगानिस्तान के पास बैटिंग के अंदर भी देखने वाली बात होगी इस मुकाबले के अंदर वो क्या करक खान, मुझीब उर्रह्मान, नवीन उल्हक और फजोलुक फरूगी तो ये टीम हो सकते हैं इस मुकाबले के अंदर अफगानिस्तान की आप मुझे कमन करके बताओ कि इस मुकाबले में कौन से टींग मुझी जीत मिलेगी और इस मुकाबले की फेंटेसी टीम आने वाली है वैसे ये मुकाबला काफी बराबरी का होने वाला अफगानिस्तान में बिचो के उपर काफी कमाल की टीम होगी पर मुझे वाई बारी इस मुकाबले में जीत मिले कि न्यूजिलेंड की टीम को उम्मीद करते हैं वडिया आपको अच्छी लगी होगी लगी तो लग सब्सक्राइब कीजिए चैनल को इस तरह वीडियो दिखने के लिए मुलाका तो कि आप सब्सक्राइब वीडियो के अंदर और याद रखिएगा स्पोर्ट्स नहीं तो कुछ नहीं